या देवी सर्वभूतेश शक्ति रूपेल संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा नौरात्र में सब्तमी तिथी का भी विशेश महातु है देवी मा के साथ में स्वरूप का नाम है कालरात्री काल रात्र के बारे में अभी हम चार्चा करेंगे इससे पहले हम बात करेंगे दस महाविद्याओं के बारे में इन में से काली माता को भगवान शंकर की पत्नी कहा गया है इन्होंने ही असुर रक्त बीच का वद किया था इन्हें अंबा माता की बेटी भी कहा जाता है दूसरी माता है तारा जो प्रजापति दक्ष की दूसरी कन्या है ये तारा माता शैल पुत्री की बहन है तारा देवी को हिंदू, बौध और जैन ये तीनों ही पूझते हैं ये तांत्रिकों की प्रमुख देवी है छिन्नमस्ता ये देवी माता पार्वती का ही एक रूप है देवी का मस्तक कटा हुआ है इसलिए उन्हें छिन्न मस्ता कहा गया उनके साथ उनकी सहचर्णी जया और विजया हैं तीनों मिलकर उनके धर से निकली रक्त की तीन धाराओं का स्तवन करते हुए दर्शाही जाती हैं तुरपुर सुन्दरी इनकी चार भुजा और तीन नेत्र हैं इसे ललिता, राज राजेशोरी और तुरपुर सुन्दरी भी कहा जाता है तुरिमूर्ति, ब्रह्मभा, विश्नो, महेश इनकी जननी होने से जगदमभा ही तुरपुरा है महा विद्या समुदाय में तुरपुरा नाम की अनेक देविया हैं जिन में तुरपुरा भैर्वी, तुरपुरा और तुरपुर सुन्दरी विशेश रूप से जनी जाती हैं चौदा भूनों की स्वामिनी मा भूने शुरी, शक्ती स्रिष्टी क्रम में महा लक्षमी सुरूपा है, संपूर्ण जगत के पालन पोशन का दायत्व मा भूने शुरी देवी का है, परणाम सुरूप ये जगत माता और जगत धात्री के नाम से भी विख्याद हैं प्रकरती से संबंदित होने के परणाम सुरूप देवी की तुलना मूल प्रकरती से भी किगाती है, यही दुर्गम नामक दैत के अत्याचारों से लोगों को नजाद दिलाने वाली हैं, और इसलिए ये शाकंभरी और दुर्गा नाम से भी प्रसिद हुई काली और भूनेशुरी ये दोनों एक ही रूप हैं, काली का लालवन सुरूप ही भूनेशुरी हैं, देवी के मस्तक पर चंद्रमा शोभायमान है, तीनों लोगों का तारण करने वाली और वर देने की मुद्रा अंकुष पाश और अभे मुद्रा धारण करने वाली, मा तुरुपुर का अर्थ तीन लोक। दुरुगा सब्धशती के अनुसार देवी तुरुपुर भैरवी महिशा सुर नामक दैत के वद के काल से समंदित हैं। तुरुपुर भैरवी उर्धानवय की देवता हैं। माता की चार भुजाएं और तीन नेत्र हैं। इन्हें शोडशी भी कहा जाता है। शोडशी को श्री विद्या भी माना जाता है। ये देवी अपने अन्य नामों से भी प्रसिद हैं। और ये सभी सिध योगनिया हैं। जैसे की तुरुपुर भैरवी, कौलेश भैरवी, रुद्र भैरवी, चैतन्य भैरवी, नित्य भैरवी, भद्र भैरवी, शम्शान भैरवी, सकल सिध भैरवी, संपत प्रदा भैरवी, कामेक्षुरी भैरवी आदे। देवी तुरुपुर भैरवी का घनिष्ट संबंद काल भैरों से है, सात्वी महाविद्या है धूमावती, धूमावती को पार्वती का ही सोरूप माना गया है, एक बार देवी पार्वती भगवान शिव के साथ कैलाश पर विराजमान थी, उन्हें अकस्मात बहुत पार्वती ने क्रूद से भर कर भगवान शिव को ही निकल लिया, ऐसा करने के फल सोरूप पार्वती के शरीर से धूम राशी निस्रत होने लगे, जिस पर भगवान शिव ने अपनी माया द्वारा देवी पार्वती से कहा, धूम्र से व्याप्त शरीर के कारण तुम्हार नाम धुमावती पड़ेगा एक अन्य कथा भी है कि महाप्रले के समय जब सब कुछ नश्ठ हो जाता है स्वेम महाकाल शिव भी अंतरध्यान हो जाते हैं मा धुमावती अकेली खड़ी रहती हैं और काल और अंतरिक्ष से परे काल की शक्ति को जताती हैं उस समय न तो धर्ती नहीं सूरज चांद सितारे रहते हैं रहता है तो सिर्फ धुमा और राख वही चरम ज्यान है निराकार ना अच्छा न बुरा न शुद न अशुद न शुब न अशुब न अशुब धुए के रूप में अकेली मा धुमावती बगला मुखी दो शब्दों के मेल से बना ह पहला बगला और दूसरा मुखी बगला मुखी से अभिप्राय विरूपन का कारण और वक या बगला पक्षी जिसकी क्षमता एक जगे पर अचल खड़े होकर शिकार करना है मुखी से ताथ पर है मुख देवी का घनिश्ट संबंध अलोकिक पारलोकिक जादूई शक्तियों से भी है जिसे इंद्रजाल कहा जाता है देवी बगला मुखी समुद्र के मध में सिद मडमे द्यूप में अमूल रतनों से सुसजित सिंगासन पर विराजमान है देवी त्री नेतर है, मस्टक पर अर्ध्चंदन धारन करती है, पीले शारिरिक वन की है, देवी ने पीला वस्त्र और पीले फूलों की माला धारन की हुई है देवी के अन्य आभूशन भी पीले रंग के ही है और अमूल रतनों से जडित है दस महा विद्याओं में नौवी देवी हैं मातंगी। हनुमान जी के गुरू मतंग मुनी थे जो मातंग समाच से संबंध रखते थे। देवी का संबंध प्रिक्टरती परशुपक्षियों, जंगलों, वनों, शिकार इत्यादि से है। और जंगल में वास करने वाले वनवा आदिवासियों, जंजातियों की देवी पूजिता है। देवी मतंग मुनी के पुत्री की रोप में भी जानी जाती है। कालंतर में ये देवी बौध धर्म में मातागिरी के नाम से भी जानी जानी लगी। श्रीमत भागवत के आठवे स्कंद में देवी कमला की उत्पत्त की कता है। दस महा विद्याओं में अंतिम देवी कमला तांतरिक लक्षमी के नाम से भी जान जाती है। देवी कमला जगत पालन करता भगवान विश्न की बतनी है। देवताओं और दानों ने मिलकर समुद्र का मन्थन किया था। समुद्र मन्थन से जो रत्न प्राप्त हुए थे उनमें देवी लक्षमी भी थी जिने भगवान विश्न को प्रदान किया गया और उन्होंने प्रताओं के खजाने के रक्षक की पद़ पर आसीन है। देवी लक्षमी ही इंद्र और कुबेर को इस प्रकार का वैभाव राजसी सत्ताप्रदान करती है। दीपावली के दिन देवी काली और कमला की पूजा कि जाती है। शैव लोग काली की और वैश्णों कमला की पूजा करते हैं। कमला को ही महालक्षमी कहा गया है। प्रवत्र के अनुसार दस महाविद्या के तीन सम्हूं है। पहला सौमे कोटी जिसमें तुरपुर सुंदरी, भूनेशुरी, मातंगी और कमला का नाम है दूसरा उग्र कोटी जिसमें काली, छिनमस्ता, धुमावती और बगला मुखी का नाम आता है और तीसरा है सौमे ओक्रकोटी जिसमें तारा और तुरुपुर भहरवी देवी का नाम आता है आज हमने दस महाविद्याओं के बारे में बात की कल हम बात करेंगे 64 योगनियों के बारे में काल रात्र की उपासना करने से ब्रम्भांड की सारी सिध्यों के दर्वाजे खुलने लगते हैं और तमाम आशुरी शक्तियां उनके नाम के उच्चारन से ही भैभीत होकर दूर भागने लगती है मा दुरगा की सात्वी शक्ति के शरीर का रंग घने अंदकार की तरह एकडम काला है नाम से ही ग्यात होता है कि मा काल रात्री का रूप भायानक है सिर के बाल बिखरे हुए हैं और गले में विद्ध की तरह चमकने वाली माला है अंदकार में सिद्यों का विनाश करने वाली शक्ती हैं मा कालरात्री, काल से भी रक्षा करने वाली हैं मा कालरात्री, मा कालरात्री के तीन नेत्र हैं, ये तीनों ही नेत्र ब्रह्मान के समान गोल हैं, इनकी सांसों से अग्नी निकलती रहती है, मा की सवारी करदब है, उपर को हमेशा वो निर्भैता प्रदान करती हैं बाई तरफ के उपर वाले हाथ में लोहे का काटा और नीचे वाले हाथ में खटग है इनका रूप भले ही भैंकर हो लेकिन वो सदयो शुभ भल देने वाली हैं इसलिए वो शुभंकरी भी कहलाती है यानि इनके भक्त को किसी भी प्रभाज से भैबीत होने या आतंकित होने की कोई आवशक्ता नहीं होती मा कालरात्र के दर्शन से भक्त पुर्णि का भागी बनता है कालरात्र की उपासना करने से प्रंभंड की सारी सिध्यों के दरवाजे खुलने लगते हैं तमाम आसुरी शक्तियां उनके नाम के और रात्र भै दूर हो जाते हैं मा कालरात्र के क्रपा से भक्त हर तरह के भै से मुक्त हो जाता है मा कालरात्र दुष्टों का विनाश्ट करने वाली हैं मा के क्रपा से बाधा सहज ही दूर हो जाती है मा ग्रेजनित बाधाएं सहजता से दूर कर देती हैं मा कालरात्र की प छुटकारा मिल जाता है कुल्डनली जागरन के साधक इस दिन सहस्तरार चक्र को जागरित करने की साधना करते हैं नौरात्र की सब्तमी में साधक का मन साधक का मन साधना करने वाले भक्तों के लिए अथ्यन्त महात्वपूर्ण होती है सब्तमी की रात्री सिद्धियों की रात भी कही जाती है अगली कड़ी में हम बात करेंगे देवी मा के आठवे स्वरूप महागौरी की अगर आपने हमारे यूटूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप से अनुरूध है कि आप हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें धन्यवाद देवी मा के ग्रिपा आप पर सदयों बनी रहे जै मा दुर्गे